क्लास नेक्स्ट आज हमने 4.2 एक्सरसाइज करनी है। इस एक्सरसाइज के आज मैंने आपको फर्स्ट थ्री क्वेश्चंस करवाने हैं। क्वेश्चन से रिलेटेड जो एग्जांपल हुआ करेगी वो आप लोग पीछे से खुद देखा करोगे, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर वन में आपसे कहा है फाइंड द सिक्स टर्म्स। आपने इसकी फर्स्ट सिक्स टर्म्स निकालनी है। आपको एक सीरीज़ दे दी गई है, आपने इसकी सिक्स टर्म्स निकालनी है। सिक्स टर्म्स निकालने का मतलब क्या है, आपने ए नोट की वैल्यू निकालनी है, ए वन की निकालनी है, ए टू की निकालनी है, ए थ्री की निकालनी है, ए फोर की निकालनी है और ए फाइव की वैल्यू निकालनी है। इन पांचों की वैल्यूज़ निकालनी है। इन पांचों को काउंट करें one two three four five six, क्योंकि जीरो से स्टार्ट हो रहा है इसलिए फाइव तक वैल्यूज़ कैलकुलेट करनी है, तो टोटल सिक्स टर्म्स निकल आएंगी। अब इनको कैलकुलेट करना बहुत आसान है। आपने सबसे पहले गिवन रिलेशन लिखा और साथ में कंडीशन बता दी कि आपको क्या वैल्यू बताई हुई है, A naught equal to minus one. अब नेक्स्ट आपने ए वन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, उसके लिए एन की जगह पे वन होना चाहिए, इसलिए आप एन की जगह वन पुट कर दोगे। जब आप एन की जगह वन पुट करोगे तो यहाँ ए वन हो जाएगा, यहाँ minus two as it is, A into one minus one यानी ज़ीरो आ जाएगा। प्रीवियस वैल्यू की जो वैल्यू पीछे दी हुई है आप इसके अंदर पुट कर दोगे, उसके रिस्पेक्ट से आपके ए वन का आंसर आ जाएगा टू। सिमिलरली आपने ए टू से लेके ए फाइव तक वैल्यूज़ निकालनी है, वन बाय वन पुटिंग करनी है। एक दफ़ा टू पुट करोगे, थ्री पुट करोगे, फोर करोगे, फाइव करोगे, तो उसी तरह respectively A naught, A one, A two, A three, A four और ए फाइव, इन सब का आंसर्स आ जाएंगे आपके पास, ठीक है। ये बहुत इजी क्वेश्चन नंबर वन है। इसके आपको ई पार्ट्स दिए हुए हैं, ई पार्ट्स में यही काम करना है, जस्ट सब्सटीट्यूशन करके आपने वैल्यूज़ निकालनी है। सिमिलरली देखें जो क्वेश्चन हम इसका बी पार्ट है, बी पार्ट में भी उन्होंने आपको एक सीरीज़ बता दी गई है, लेकिन इसके अंदर क्या डिफरेंस है, इसके अंदर दो वैल्यूज़ खुद ही से दी हुई हैं। ए नोट की वैल्यू भी दी हुई है, ए वन की वैल्यू भी दी हुई है, और आपसे कहा है आपने सिक्स वैल्यूज़ निकालनी है। सिक्स का मतलब यही है कि आपने ए फाइव तक जाना है। अब ज़ीरो और वन दिया हुआ है, यानी हमें नेक्स्ट जो है वो ए टू की वैल्यू चाहिए, जिसकी वैल्यू चाहिए होती है इनकी पुटिंग वहाँ से स्टार्ट करते हैं। आपको ए टू की वैल्यू चाहिए, इसलिए यहाँ पे आप एन इक्वल्स टू टू पहले पुट करोगे इस वाली इक्वेशन में, तो A two minus A two minus one minus इसकी जगह पे टू माइनस टू आ जाएगा। जो प्रीवियस वैल्यूज़ हैं ए वन ए ज़ीरो की यूज़ करोगे, इसके अंदर पुट कर दोगे, ए टू की वैल्यू आ जाएगी। Similarly N equals to three put करोगे, फोर पुट करोगे, फाइव पुट करोगे, यहाँ पे जो टर्म्स बनती जाएंगी उसके अंदर प्रीवियस वैल्यूज़ यूज़ होती जाएंगी, आप वो पुटिंग करते जाओगे तो आपका ईजिली आंसर आता जाएगा, ठीक है। आपके बी पार्ट भी सेम इसी स्टेप्स पे होगा। अब उसके बाद नेक्स्ट आपका सी पार्ट है। सी पार्ट में भी यही काम आपने करना है। यहाँ पे भी ए नोट और ए वन की वैल्यू दी हुई है, ए टू से स्टार्ट करना है, तो पुटिंग आपने एन इक्वल्स टू टू से स्टार्ट करनी है और एक दफ़ा एन इक्वल्स टू टू पुट करना है, थ्री करना है, फोर करना है, फाइव करना है। जहाँ पे ए फाइव आ जाएगा वहाँ पे सिक्स टर्म्स कंप्लीट हो जाएंगी, वहाँ पे आप अपना क्वेश्चन स्टॉप कर दोगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है आपके पास।